लास्ट में क्या देखा तो पेंट में ना एक और टूल है, पेन टूल, ब्रश जैसा ही है वो, ब्रश जैसे यूज़ करते हैं उसको, ठीक है। यहाँ पे आता है अपने क्लोन स्टैम्प टूल, जैसा फोटोशॉप पे होता है ना क्लोन करते हैं, सेम वैसा ही है। इसमें क्या है, मान लो जैसे मेरे पास ये लिया मैंने, अब ये भी यहाँ पे नहीं आएगा, इसके लिए भी तुमको डबल क्लिक करके सोर्स पैनल में जाना ही पड़ेगा। यहाँ पे आ गया, ऑल्ट के साथ जिस ऑब्जेक्ट को भी उठाना है ऑल्ट दबाओ, चेंज हो रहा आइकन, क्लिक करो और ब्रश, जैसा फोटोशॉप से है ना। बस फोटोशॉप में अब ये क्या रहेगा, जैसे मूवमेंट है, कैमरा मूव में हो रहा है तो वो खिसकेगा वो, तो फिर वो तुमको मैनुअली करना पड़ेगा, है ना। लेकिन जैसे स्टिल इमेज में जैसे इतने में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा उसको। और अगर मान लो मैं इसको यहाँ से ऑल्ट प्रेस किया मैंने, यहाँ से इस जगह से लिया, ब्रश का साइज़ थोड़ा बढ़ा के और यहाँ पे पेंट कॉपी हो रहा है, बदल कुछ नहीं रहा है। जो यहाँ वाला हिस्सा है ना, इधर का सारा हिस्सा, ये सारा हिस्सा यहाँ पे कॉपी हो। यहाँ से हटाने के लिए कंट्रोल जेड कर दो किसी चीज़ को हटाने का। हाँ हम्म, वो वो इसलिए हटा था क्योंकि मैंने ना उस टाइम पे क्या किया था, इतना ही एरिया लिया था, ये एरिया दिख रहा है, ये एरिया यहाँ पर अलग है। अब वीडियो जब आगे बढ़ा, अभी मैंने क्या करा, यहाँ तक खींच दिया, तो अब वो वीडियो भले ही आगे तक जाएगा तो ये यहाँ तक सेम हो जाएगा। हाँ हाँ, पहले इतना सही लिया था मैंने कि पत्थर वाला एरिया। अब जैसे ये यहाँ पे, जैसे मान लो ये मैं ये यहाँ से ऑल्ट के साथ, इसमें क्लियर समझ में आया, दिख रहा है एरिया। अब ये इतना एरिया ही है, जब वीडियो आगे बढ़ेगा तो देखो वहाँ पर वो आएगा, वो वाला एरिया, आगे जो चीज़ है वो आती जाएगी, वहाँ आगे के पेड़ आ गए। अब जितना आगे तक जाओगे ना उतनी आगे की चीज़ें यहाँ पे आती हैं। और अगर ये कहाँ पे नॉर्मली स्टिल इमेज है तो वहाँ ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं इसको, या कोई बहुत स्लो या एक, एक जैसे ही जा रहा है, या जैसे कैमरा किसी एक चीज़ पर ही फोकस रहता है, सेंटर फोकस में रहता है, वहाँ पर कर सकते हैं। जैसे अब ये बोट वाला सी के साथ ही हमने कॉपी की इस बोट को, और यहाँ पे नहीं नहीं तब नहीं करना, सिर्फ एक बार जब सिलेक्ट करना है, जिसको भी सिलेक्ट करना है ना उतना उस टाइम ऑल्ट दबाओगे, और जहाँ पर भी रहोगे उस एरिया को ही उसके आसपास के वो सेलेक्ट करेगा। इरेज करने के लिए इसमें होगा यार, देखते हैं इरेज का भी अपन, चलो देखता हूँ मैं इरेज का कैसे आता है, क्योंकि इरेज होता है ना डायरेक्ट इसमें ऑल्ट ये वाला दिया ना, इरेज करने के लिए अगर ब्रश टूल रहता है तो उसमें ऑल्ट दबाते तो माइनस हो जाता है, इन्वर्स हो जाता है, इसमें है ही नहीं ना, इसमें ऑप्शन ही नहीं है ना, क्योंकि इरेज करने के लिए जो शॉर्टकट है उस पर तो इन्होंने ये दे रखा है ऑल्ट, ठीक है। अब यहाँ से अब इसको जैसे ही प्ले कर रहे हैं तो अपना, अब यहाँ से जब बोर्ड ज़्यादा बाहर निकल जाएगी, अपना एरिया सिर्फ इतना ही किया था, तो फिर वहाँ से वो अलग से दिखेगी, पर वापस दिख रहा है ना ये कलर यहाँ से चेंज है, क्योंकि अपने इतने में ब्रश किया इस एरिया। जैसे अपन वीडियोज़ में भी ऑब्जेक्ट अगर सेंटर में है तो तो फिर बिल्कुल स्मूथ काम करेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि अपन जो एरिया पेंट कर रहे हैं उसके अंदर अगर चीज़ है तो वो दिखेगी, अगर वो उससे बाहर गई, अब अगर ऑब्जेक्ट जैसे अपने वो वीडियोज़ होते हैं जिनमें फेस सेंटर करके ट्रैक करते हैं, वीडियो पूरा ही हिलता रहता है, या ड्रोन शॉट रहते हैं, बाइक का अगर कर रहे हैं तो बाइक को फॉलो कर रहा है ड्रोन, तो बाइक सेंटर में ही है, तो वहाँ अगर अपन कॉपी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, भले आसपास का सीन चेंज होता है, जो चीज़ सेंटर में वो तो रहेगी। तो ये वाले देखते हैं अपन, अब इसमें लड़की आगे जा रही है, अगर अपन इसमें करेंगे ब्रश तो इसमें नहीं हो पाएगा वैसा। अपन ये कर सकते हैं कि इस पूरे सीन को जहाँ तक जा रही है उसको यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं, जैसे ऑल्ट के साथ मैं यहाँ करा और ये लड़की को यहाँ पे, ठीक है। अब ये लड़की यहाँ तक है, ठीक है, पेड़ तक रहने दो, और ये आगे तक पूरा सीन यहाँ पर भी पेड़ के साथ कर दो तो मर गए, तो मैंने ऊपर से लिया था इसलिए। अब ये लड़की यहाँ तक है क्योंकि यहाँ तक पूरा आ गया था, लेकिन उसके बाद बाहर निकलेगी काम खत्म, ये आ गया। इसका जैसे अपन ने कोई प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट शूट है, किसी चीज़ का शेडो करना है, किसी चीज़ का एक्स्ट्रा डुप्लीकेट निकालना है, तो उस कंडीशन में ये यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसका ज़्यादा काम ऐसा होता नहीं, क्योंकि अपन जो डुप्लीकेट बनाएंगे अगर, तो डुप्लीकेट में क्योंकि सेम टू सेम कॉपी हो रही है तो वहाँ काम कर नहीं सकते इसका। तो कैरेक्टर पे तो एक बताने के लिए कैसा होता है, बाकी मेन जो ऑब्जेक्ट है ना, जो लिविंग थिंग नहीं है, उनमें यूज़ कर कहीं पे भी। जैसे तुमने कोई सीन शॉट बनाया, तुम्हारी एक तरफ तुमने रेड लाइट लगाई है, इधर सीन में पता चला शूट चल रहा है, लाइट बंद हो गई, तो उस टाइम पे क्या कर सकते हो कि वही सेम लाइट इधर कॉपी कर, या कुछ ऑब्जेक्ट ऐसा है कि पूरा अपने स्क्वायर अपना मान लो इंस्टाग्राम की रील के लिए बना, साइड में एक ऑब्जेक्ट अपना कट गया, अब अपने को वो चीज़ चाहिए थी लेकिन अब वो तो दूर थी, अपन ने वाइड एंगल में शॉट लिया, अब सेंटर जब करा तो वो चीज़ कट गई है, तो उसको कॉपी करके अपन सेंटर में ला। ऐसे तरीके और भी है, पर ये एक टूल है कि बस इससे अपन ऐसे कर सकते हैं। बाकी तो अपन अलग से वीडियो बना लो, अलग से उसकी पीएनजी ऊपर से डाल दो, कुछ भी कर सकते हैं ना। तो ये देखो ये पूरा ऐसे कॉपी हो जाएगा इसमें। ये है इरेजर। अब ये क्या करेगा, जिस भी एरिया को मैं इरेज करूंगा ना उसको वहाँ से वो ट्रांसपेरेंट कर देगा कंट्रोल के साथ ही। जैसे इसको मैं अगर हटा रहा हूँ तो इतना मैंने हटाया, गायब हो गई वो। अब तुम पीछे जो चाहे वो, हाँ जो चाहे वो पीछे लगा सकते हो। पीछे अगर कुछ और लगाना है तो ये ब्लैक सॉलिड था अपना, ब्लैक आ गया, कुछ और डालोगे पीछे तो ब्लैक आ जाए। जिस चीज़ को भी हटाना है, अब कॉपी करना हो तो कॉपी करना हो तो कर लीजिए। अच्छा लड़की को हटाना है ऐसा, हाँ तो उसकी जगह अपन ये करो ना कि जैसे ये आगे का ग्रास है, स्टोन क्लोन टूल लो, यहाँ से इस घास को कॉपी कर लो इतना, इसको नीचे से करेंगे ना कॉपी तो भले वो लड़की कहीं भी जाए, क्योंकि कैमरा मूव हो रहा है तो ये भी अपना ट्रैक आगे होगा। आगे से किया तो लड़की जैसे यहाँ तक आई उसके बाद वाला सीन पेड़ आ जाए, मतलब आगे का सीन खत्म हो जाएगी। तो मैं नीचे से अगर यहाँ से ट्रैक करूँ इस लड़की को, यहाँ से सिलेक्ट करके ग्रास का, अब क्या हो रहा है वहाँ पे थोड़ा और नीचे से करना पड़ेगा क्योंकि उसका पैर आ रहे हैं। अब ये लड़की कहीं नहीं दिखने वाली क्योंकि वो आगे सीन बढ़ेगा ना, गलत कर लिया। पर ये चीज़ क्या है, जब सेम चीज़ होगी, जैसे पूरी अगर सिर्फ घास होती है, अभी पौधा है बीच में इस वजह से ये दिख रहा है अलग, अगर पूरी घास होती तो थोड़ा नहीं आता, उसको और तरीके से भी कर सकते हैं अपन। यहाँ से ग्रास को इधर से उठा लो, थोड़ा सा पेंट कर दो, थोड़ा यहाँ से उठा के मर्ज कर दो, ऐसे थोड़ा यहाँ से डाल दो, तो वो अपने ऊपर है कि कहाँ से कितना मर्ज कर। अब थोड़ा कम समय, अब वो सीन में वो लड़की का ऊपर थोड़ा और सीन दिखा उसका ऊपर। अब यहाँ तक किया था अपन ने इस सीन तक, तो इसके आगे अब वो दिखना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर उसके पैर आ गए, क्यों? क्योंकि अपन ने यहाँ से भी ऊपर कॉपी, जैसे करके किसी चीज़ को हटाना है, किसी ऑब्जेक्ट को गायब करना है तो वो भी इसमें कर सकते हैं। सेम सेम यही क्लोन वाला, मतलब गायब नहीं करा तुमने, क्या करा है, अगर कैमरा मूवमेंट चल रहा है तो तुमने नीचे वाला जो एरिया है उसी को उठा के ऊपर रख दिया, ताकि जो मूवमेंट नीचे है वही मूवमेंट ऊपर भी दिखेगा तुम। बस वो तुमको ध्यान रखना है कि तुमको प्रॉपर एरिया मिल रहा है कि नहीं। वैसे अभी अगर मैं उठा के यहाँ से अगर इधर से उठा के कुछ डालूंगा तो वो अलग ही दिखेगा। ये, ये इरेजर टूल है, इससे क्या होगा, तुम्हारा कुछ भी इरेज करना, इरेज कर दिया तुम्हारा खाली हो जाएगा। यहाँ पीछे तुम कुछ भी डाल सकते, पीछे बैकग्राउंड में कुछ भी डालना हो उसके। मैं इसलिए जैसे अपन ने ये नदी वाला लिया था अपनी बोट वाला, और इस बोट वाले में देखो यहाँ पे आता पेंट ही है वो, है ना, ये पेंट ही हो रहा है एक तरह से। जैसे मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, अब मैं क्या करूँ, इस बोट को ही मेरे को हटाना, गायब करना है। मैं ये एरिया लेता हूँ पानी का, यहाँ से इसको बड़ा करके थोड़ा, और ये बोट को एक, ठीक सेम चीज़ रहेगी ना, जहाँ पर लाइटिंग वाइटिंग प्रॉपर, पानी क्या है बस वो रैंडमली चीज़ है क्योंकि वो हर बार चेंज होता है। घास वास भी जहाँ पे लाइट सन की बारिश हो रही है या सन की लाइट एकदम तेज ज़्यादा हो रही है वहाँ कर सकते हो, लेकिन नॉर्मल चीज़ में मालूम पड़ेगा। अब पानी तो ऐसा है कि तुम एक सेकंड में देखोगे वो चेंज हो जाएगा। अब ये देखो गायब हो, हम्म, वो उधर आती तो और थोड़ा ठीक रह जाता। जैसा अब ये चीज़ का लग रहा है थोड़ा सा, तो यहाँ से इधर से जो ये, ये वाला ब्राइट वाला लो थोड़ा, तो ये चीज़ जो है ना कलर मैचिंग वाली, ये तुमको समझना पड़ेगा कि यार कहाँ पे कौन सा फील करेंगे तो मैच करेगा। अब देखो अब ये लग रहा है शेडो जैसा इसका, तो अपना ये जो इधर से पानी था ये वाला, इसको अपन थोड़ा और आगे, यहाँ से एज आ गई तो उसने बाहर निकाल दिया उस एरिया को, नीचे एज आ रही है थोड़ी सी, तो वो क्योंकि अपना बाहर चला गया था, तो ये ध्यान रखना पड़ता, वो ज़्यादा बाहर आ रही तो दिखेगी वो। ऐसे चीज़ रिमूव कर सकते हो तुम कहीं पे अन ऑब्जेक्ट माइनर सा, पूरे वीडियो में बहुत ज़्यादा मूवमेंट हो रहा है, बहुत बड़ा वीडियो है, तो वो फिर तुमको देखना पड़ेगा कि यार कहाँ पर तुम्हारी फ्रेम है। अब जैसे ये बाहर आ गई है, है ना, तो वो चीज़ तुमको ध्यान रखना पड़ेगी कि इसमें अपन कैसे चीज़ों को हटाना है। छोटे छोटे स्पॉट हो जाते हैं, जैसा मान लो यही सीन था, अब इसमें बोट थे, अपने को तो चाहिए था एक सीन दिखाना है पूरा समुद्र का और बढ़िया सा टेक्स्ट वेक्स्ट डालना, वो बोट बीच में अटक रही थी तो अपन ने यहाँ से बोट हटा दी, ये सीन बन गया। अब यहाँ तक जा रही है तो इसका और ध्यान रख लो कि कहाँ यहाँ ऊपर तक कहीं जा रही थी, तो इधर वाले सी पर कर लो। हाँ वो, वो तो हो गया है, वो बहुत सारे स्पॉट लगा दिए, इतना नहीं करना है, पर एक बता रहा हूँ मैं एक तरीका कि कहाँ पर। अब उसमें क्या है, पहले आइडेंटिफाई कर लो कि अपनी बोट कहाँ जा रही है, तो उस पर अब उसके लिए देखो एक टूल बताया था मैंने, रूलर, कंट्रोल are, है ना, इससे, इससे अपन यहाँ से जैसे अपनी बोट स्टार्टिंग यहाँ से हो रही है, अब यहाँ से अपनी बोट इधर तक जा रही है बाहर, यहाँ से वापस आ रही है, तो मतलब इतना सीन है करने का। अब ऊपर से भी देख लो तो अपन यहाँ से सीन सेट करो कि अपनी बोट यहाँ पर है, यहाँ इस जगह आगे जाते हुए ये ऊपर गई, जहाँ से पलट रही है वो यहाँ से पलट रही है, यहाँ से पलट रही है, मतलब इस एरिया को फील करना है, इतने एरिया, तो वो अपन अंदाज़ा लगा के यहाँ से कर सकते हैं। अपने ऑल्ट के साथ बहुत ज़्यादा हार्ड आ अपनी बोट वैसे इधर नहीं आ रही ना, तो अपन इधर से इधर से अपन ने इतना पूरा एरिया कर दिया यहाँ तक, तो अब जो बोट है अपनी यहाँ पे नहीं होगी, ठीक है, वो तो माइनस हो तो करने के ऊपर है वो तो, पर एक टूल समझ में आ गया ना कैसे काम करेगा ये, ये एक काम का, और इसके पास वाला जो ये हटाने। अब यहाँ के जो चार टूल्स थे, ये चारों टूल्स अपने सोर्स पैनल पे ही काम करेंगे, लेयर्स है ना, वो कंपोजिशन में काम नहीं करेंगे, कंपोजिशन में दिखेंगे नहीं। हाँ, लेयर याद रखो, वो प्रीमियर का सोर्स पैनल होता है, यहाँ पे लेयर होती है, और लेयर का भी यही ध्यान रखना है कि अगर यहाँ से तुम डायरेक्ट ओपन करोगे ना तो लेयर नहीं, ये फुटेज ओपन होगी, यहाँ पे नहीं आएगा टूल्स, तुमको यहाँ नीचे उसको डालना पड़ेगा कंपोजिशन में, और फिर यहाँ से डबल क्लिक करके ओपन करोगे तब लेयर आएगी, डायरेक्ट वहाँ से करोगे तो वो फुटेज आएगी। तो ये चारों टूल्स है सेम जो इधर काम करेंगे अपने, ठीक है। ये तो अपना हो गया, आ, इनका हो गया। तो मैंने टेक्स्ट देख लिया था ना इसमें, पेन टूल देख, पपेट टूल बचा, तो अपन अभी पपेट टूल देख ले। नहीं, पपेट टूल बहुत काम में आता है, सब चीज़ एनिमेशन करने के लिए सब में यूज़ करते हैं। ये अपने पास एक कैरेक्टर है, सिंपल आते हैं अपन यहाँ पे टूल सिलेक्ट किया मैंने, इसको दबा के रखोगे इसमें बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, पर ये इतने कोई वो सेम एक ही टूल्स का काम रहता है मेन, उसी से अपन करेंगे पपेट टूल जो मेन काम रहता है ना, सबके कंट्रोल पे एक ही है वो, बस सेटिंग्स के। पपेट टूल लिया, ये लगाया मैंने, दिख रहा है यहाँ पे, जैसे इफेक्ट में जाएंगे यहाँ पे आ गया पपेट, अपने यहाँ पे भी इफेक्ट के अंदर आ गया पपेट। यहाँ पर अब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ शो मैश, दिख रहा है मैश, यहाँ पे मैंने एक और पपेट टूल लगाया, अभी मैश को उसको बाद में ये मैंने लगाया, जहाँ पे तुमने पपेट टूल लगाया, अब यहाँ पे यू प्रेस करेंगे, देखो कीज दिखेगी यहाँ पे, देखिए स्टार्टिंग में जैसे ही पपेट टूल लगाओगे तुम कीज आ जाएगी। अब तुमको यहाँ पे हट गया ना, पपेट टूल दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि मैंने क्लिक कर दिया था इसके ऊपर बाहर। वापस यहाँ पपेट टूल यहाँ से सिलेक्ट कर लो या यहाँ से सिलेक्ट कर लो, कीज वापस। अब यहाँ पे आके अगर मैं फ्रेम आगे आ गया हूँ, यहाँ से मैंने इसको मूवमेंट दे दिया, तो अब देखो की लग गया यहाँ, ये की लग गया। कीज तो हर चीज़ में है, ये सिस्टम है एनिमेशन करने, मूवमेंट करने। समय वापस पहले ही फ्रेम पे आता, अभी पूरा हिल रहा है, मेरे को पूरा नहीं लाना, मैं एक ही यहाँ पे लगा दिया, तो अब यहाँ से फिक्स हो गया वो, अपना मूवमेंट सिर्फ इस की पर है। तो अब ये देखो है ना, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे जहाँ तुमको मूवमेंट देना है ना, जहाँ लग रहा है कि तुमको जहाँ से हिल रहा है वहाँ पर तुम चीज़ें ऐड कर, ऐड करते जाओ यहाँ से, ठीक है। सिर नहीं हिलाना तो यहाँ बीच में एक सेंटर में लगा दो, तो ये, ये हाथ हिलाते हैं। अब तुमको लग रहा है कि सिर भी हिलाना है लेकिन वो नेचुरल मूवमेंट था वैसा नहीं, मेरे को तो अपने हिसाब से हिलाना है, तो कुछ नहीं, जहाँ पे हिलाना है सिर को, सिर को इस तरफ कर दो, यहाँ से उठा के सिर वाली पिन को ये कर दिया अपन, तो अभी उसका मूवमेंट इधर हो गया ये ना। तो कीज को जहाँ भी तुम करोगे, हाँ जहाँ पर भी सेट करोगे मूवमेंट वहाँ से आ जाएगा तुम्हारा, ठीक है। इस तरह से अपन पपेट टूल को मूवमेंट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आओ, इसके मैश के अंदर पपेट टूल लेना पड़ेगा, मैश चालू करेंगे, पपेट यहाँ सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आएंगे ना, तो इस पे मैश दिख रहा है। अब इसका मैश का मतलब कि ये चीज़ें आपस में जुड़ रही है यहाँ से, जैसे अब ये हाथ है अपना, ये वाला पोर्शन है यहाँ पे, तो ये इसके साथ मर्ज है, तो अगर यहाँ पे मैं मूवमेंट दे तो ये चीज़ भी मूव होगी, लेकिन अगर मैं यहाँ से मैश की वैल्यू कम कर देता हूँ, अब यहाँ से जैसे मैश की वैल्यू अपन कम कर रहा हूँ, दिख रहा है थोड़ा सा बढ़ाया। अब अब यहाँ पे जो मर्ज हो रही थी चीज़ वो मर्ज नहीं हो रही आपस में, है ना। तो अब जो मूवमेंट होगा ना, अब क्या होगा कि अब यहाँ पर इस चीज़ पर इफेक्ट कम पड़ेगा एनिमेशन का, ये देखो ठीक है। अभी वो था कि मैच बड़ा था अपना तो ये चीज़ें मर्ज हो गई थी, तो ये चिपक गई थी एक तरह से। तो अगर तुम ये मूव कर रहे हो हैंड तो ये चीज़ भी साथ में खींचेगी, तो अपन मैश को यहाँ से कर सकते हैं। अब अपने को लग रहा है कि डेंसिटी इसकी ज़्यादा है, हालांकि डेंसिटी जब भी एनिमेशन करेंगे ज़्यादा ही चाहिए अपने को, पर फिर भी जैसे कम करोगे तो ये कम भी हो जाएगी। उसके साथ जो जुड़े चीज़ें हैं ना, देखो डेंसिटी का मतलब समझो, मैश अगर तुमने कम करा, ये मेरा हाथ है, अब अगर इसमें मैश कम है तो दो टुकड़े हैं, तो ये मुंह कितना हो रहा है, सिर्फ ये कलाई यहाँ से और यहाँ से जहाँ सेंटर, क्योंकि दो टुकड़े। अभी हमने मैश बढ़ा दिया तो अब ये मूव हो रहा है तो ये पूरा राउंड बन सकता है। अब वो चीज़ है ना, अगर सिर्फ करेंगे तो अपना सिर्फ ये कैसा मुड़ेगा, दो मैश है अगर तो सिर्फ ये ऐसा, ठीक है, सीधा है ना, एक एंगल पे सीधा, लेकिन मैश बढ़ा दिया तो ये कर्व बन जाए, स्मूथ हो जाएगा। तो मैश का काम यही रहता है इसके अंदर डेंसिटी का, कि अपन इसको बढ़ाएंगे तो अपनी और स्मूथ बनती जाए। देखो जितनी ज़्यादा हो गई उतना ज़्यादा वो स्मूथ रहेगा। मतलब ये मान के चलो कि एजेस जो है वो या तो अपना एंगल बनाएगी या कर्व बनाएगी। तो जितनी ज़्यादा अपन डेंसिटी बढ़ाएंगे उतना कर्व बनेगा और जितनी कम डेंसिटी रखेंगे उतना वो एंगल बनेगा। अब इसमें मैश में एक गड़बड़ क्या है कि जैसे अपन प्रीकॉम बनाते हैं सब, अगर अपन मैश में करते हैं कंट्रोल शिफ्ट सी, मैं सबको बाहर छोड़ देता हूँ, अंदर चले जाता हूँ और अंदर जाके अपने पास ये है। अब मैं सोचूं कि मैं इसको चेंज कर दूंगा, कैरेक्टर को मेरे को चेंज कर, तो तुम इंटरनल चेंज करोगे तो चल जाएगा, अगर तुमने बाहर चेंज किया तो मैश वहाँ से ख़राब हो जाए। जैसे मान लो तुमने यहाँ पर अगर कुछ भी ऑब्जेक्ट लिया या कैरेक्टर भी अपन दूसरा लेके आए, लेकिन उस पर जो चीज़ें हैं वो अपन ने यहाँ से ऐड ऑन कर, अभी अपना मैश सही है क्योंकि अपन ने जो चीज़ की है वो अपन ने अंदर की तरफ की इमेज के अंदर। अगर मैं अंदर यहाँ जाता हूँ और यहाँ पे जैसे कैरेक्टर चेंज कर, उसका हाथ यहाँ से थोड़ा बड़ा है, तो मैं अब मान लो ये एक चीज़ अपन ने ऐड कर, अब जब मैश में जाएंगे ना, देखो मैश फट, अब ये देखो, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर इस पे काम कर रहे हैं तो कैरेक्टर को अपन पहले से डिफाइन करके रखोगे, अपने को काम जो भी कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट है, कैरेक्टर है, कुछ भी है, वो फाइनल ही है। और अगर चेंज करना भी पड़ा तो इंटरनल ही चेंज करना, जैसे बाल भी है उसके, अगर बाल भी चेंज कर तो ये जो आउटलाइन ना, इसके अंदर अंदर तुम जो चाहे वो कर सकते हो, बाहर गए तो दिक्कत हो जाएगी। हाँ हाँ, इसमें कलर चेंज कर दिया, तुम इंटरनली फेस भी चेंज कर सकते हो, लेकिन आउटलाइन सेम होना चाहिए। अब जैसे मैं यहाँ पे पूरा अगर इसको ऐसे चेंज कर भी देता हूँ बालों में तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अपना इंटरनल चेंज किया उसके, तो ये देखो सेम ही काम करेगा वो, कुछ नहीं होगा। हाँ, लेकिन अगर मान लो मेरा यहाँ से अगर थोड़ा सा भी हेयर मैंने यहाँ बाहर निकाल दिया, अब जब बाहर आऊँगा तो देखो काट दिया वो वहाँ। अब इसका यूज़ बताओ, तुम लोग बताओ मेरे को यूज़ कहाँ का। एनिमेशन में काम आता है ये तो समझ में आ गया, अब क्या क्या एनिमेशन कर सकते हो इससे, लगाओ दिमाग, सोचो। हम्म हम्म हम्म। अब पता है क्या दिमाग चल रहा है, जो मैंने चीज़ बताई ना वही चीज़ चल रही है तुम्हारे दिमाग में, है ना। इसके यूज़ बहुत है, motion graphics में पपेट टूल बहुत यूज़ होता है, क्योंकि होता क्या है, अपन टू डी एनिमेशन नहीं कर रहे हैं, पपेट टूल एक इल्यूजन देगा कि टू डी एनिमेशन है। टू डी एनिमेशन मतलब कंटिन्यू शॉट, जैसे पिक्चर चलती है वैसे पूरा शॉट है। लेकिन motion graphics में क्या रहता है, हल्के फुल्के मूवमेंट, तो फेस हल्का सा इधर कर दिया, हाथ अपन थोड़ा सा कर दिया, कट शॉट हो गया, दूसरा कुछ आ गया, ऐसे motion graphics रहता है। तो इसमें अपन ये कर सकते हैं, जैसे चीज़ें जब भी एनिमेट करना ये तो कर ही सकते हैं, इसके अलावा ऑब्जेक्ट को भी इसमें कर सकते हैं। जैसे ये अपने पास ये ले, अब ये चीज़ क्या है, इसको भी चला सकते हैं, बस इसमें क्या रहेगा, थोड़ा अगर सांप पूरा स्ट्रेट होगा तो ज़्यादा ईजी रहता। ये ऑलरेडी कर्व है, इसको सीधा कर सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा वो आएगी दिक्कत है। जैसे मेरे को मूवमेंट अगर करना है सांप में फिर भी, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसके कॉर्नर कॉर्नर है, इस पर मैंने लगा दिया, यहाँ से आगे बढ़ा। अब यहाँ पे आके मैं इसको पता नहीं कुछ से कुछ भी चीज़ अननोइंग हो रही है ना कि यार होती ही नहीं है, ये क्यों हो रही है, तो उस पर बैठना नहीं है, सिस्टम रिस्टार्ट कर लो या एक बार सॉफ्टवेयर चालू बंद कर लो, क्योंकि ये चीज़ें डिफाइन नहीं, अपन सोचा ये क्यों हो रहा है, इमेज ढूंढ रहा हूँ, ये करो, यहाँ तो कुछ है ही नहीं। जब अपने को पता है कि अपनी तरफ से कुछ गलती है ही नहीं फिर भी हो रहा है ना, तो कुछ बग है वो सिस्टम में। तो एक बार रिस्टार्ट करके देखो, रिस्टार्ट करने के बाद भी एक दो बार में भी सेम प्रॉब्लम आ रही है, तुमने थर्ड पार्टी अगर कोई प्लगइन यूज़ किया है तो ट्राई करो उस प्लगइन को चेंज करके देखना, उसको डिसेबल करके देखो कि सेम प्रॉब्लम आ रही कि नहीं आ रही है, क्योंकि बहुत बार प्लगइन्स, क्योंकि अपन यार पेड तो यूज़ कर नहीं रहे, तो बहुत बार हो सकती है चीज़। तो यहाँ पर क्या है, इसका मूवमेंट अपन बहुत ज़्यादा करेंगे ना, पलट जाएगा वो, है ना। देखो यहाँ से पूरा ऐसा वो ऐसा मुड़ रहा है, है ना। उसमें अपन ये कि सीधा रहता तो अपन उसको फिर मूवमेंट दे सकते थे, कर्व बना सकते थे, है ना। यहाँ पर भी इसको, हाँ इसको अगर अपन सेम स्ट्रेट करेंगे, हम्म, हम्म, इसकी जगह अगर मान लो मेरे पास में जैसे यहाँ पे ये ले, ठीक है। अब यहाँ पर सिंपल अपन पपेट टूल लगा रहे हैं अपना, यहाँ लगा दिया एक दो तीन चार पाँच छः, जितने भी लगाना हो, ठीक है। यहाँ पर अब मैं इसको इधर कर दिया, इसको इधर कर, आगे गया। अब यहाँ से जाके इसको मैंने अपोजिट ऊपर कर देता हूँ, नीचे कर लेता, इसको ऊपर किया, इसको नीचे किया, इसको ऊपर, अपना जो मूवमेंट है वो आ गया। अब इसमें और भी लगाना है तुमको, इनको पास करवा दो, स्नेक जैसे चलता है ऐसे ऐसे मूव करता है वैसे करके इसको जैसे भी पपेट दोगे, क्योंकि ये सीधा था तो इसको तुम कैसा भी कर सकते, इसमें कैसा भी मूवमेंट दोगे वो आ जाएगी वो चीज़। हाँ कर में उसमें फिर देखना पड़ा, मजबूरी है करने का तो फिर वो करना ही पड़ेगा अगर ऑप्शन ही नहीं है तो। बाकी इसमें यह है कि तुम अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हो, ये अपने हाथ में रहता है, इसके अंदर कैसे भी इसमें लगा सकते हो तुम ऑब्जेक्ट। अब दूसरा जैसे कुछ भी अपन देखते हैं, इन्विटेशन देख लो, motion graphics देख लो, फ्लावर्स रहते हैं, फूल खिल रहे हैं, कमल हिल रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें रहती है, वो सब इससे होता है। जैसे ये, जैसे ये फ्लावर है अपने, ठीक है, चलो ये, ये एक मूवमेंट है। अब अपन पूरा एनिमेशन बनाने देखेंगे केले के पेड़ का। अगर इसका कंपोजिशन थोड़ा बढ़ा लेता हूँ, मान लो एक पौधा है अपने पास में, अब इसको अगर मैं पूरा एनिमेट करने बनाने बैठूँ टू डी में, बहुत टाइम जाएगा। पौधा है उसको बस यही दिखाना अपने को हिल रहा है हवा में, और ऐसा भी नहीं कि नेचुरली दिखाना है, कुछ सेकंड के लिए आता है। तो अपन क्या कर रहे हैं, सिंपल यहाँ पर सिलेक्ट किया पे टूल, जो चीज़ नहीं करनी पहले सबसे पहले की उस पर लगाओ जिसको फिक्स करना है। मुझे ये चीज़ें फिक्स करनी है, ये इतना नहीं हिलेगा तो मैंने सबसे पहले की यहाँ लगा दी। उसके बाद मैं दूंगा एक यहाँ पर इस जगह पर रहने दो, नेचुरल चीज़ अगर हिलानी है ना तो बीच में कीज कम यूज़, उससे चीज़ें नेचुरल मूव। जैसे ये करूँगा तो देखो पूरा नेचुरल अपने आप हो रहा है, लेकिन लग रहा है कि यहाँ पर ज़्यादा खड़ा हिल रहा है पूरा वो, तो यहाँ पे अपन उसको थोड़ा एक बीच में कीज लगा, इससे ये भी हिलेगा, नीचे का भी हिलेगा, देखो हिला, लेकिन वो अपने पास में एक कर्व बन गया, नेचुरल कर्व जैसा बन गया। अब मेरे को लग रहा है कि ये ठीक है, ये तो हिल रहा है, पर पत्तियाँ भी साथ में मेरे को मूवमेंट अलग देना है कुछ, तो मैं एक कीज यहाँ भी लगा देता हूँ। तो सबसे पहले जैसे मान लो इसको मैंने यहाँ किया, इस पत्ती को लेके मैं इसका मूवमेंट यहाँ दे दिया मैंने, इस वाले को उठा के इसको जैसे भी अपनी मर्जी है थोड़ा इधर कर लिया, स्पेस से आगे गया, वापस आया, यहाँ से उठा के इसको इधर कर दिया, सेम इसको यहाँ नीचे से इधर ले आया, इसको यहाँ कर दिया। अब वो तुम्हारे ऊपर है, तुमको नेचुरल देना है तो तुमको समझना पड़ेगा, हवा चल रही है तो पत्ते कैसे चल रहे हैं, हवा एक तरफ से दो तरफ से, वो तुमको समझ। तो देखो ये अपना मूवमेंट पास कर दो कि ये मूवमेंट इधर हो गया। अब लास्ट में जाके सेम जो कीज थी अपनी जो लगाई थी फर्स्ट वाली, उनको कॉपी करके पेस्ट, तो अपना लूप हो, सिलेक्ट करो सबको और एफ नाइन प्रेस कर दो तो स्मूथ हो जाएगा। ऑल्ट के साथ क्लिक कर रहा हूँ ताकि थोड़ा स्लो हो जाए मेरा। एफ नाइन, एफ नाइन सबको सिलेक्ट करो, एफ नाइन दबा दो। एफ नाइन नहीं दबाओगे तो झटका मारेगा देखो, है ना। और एफ नाइन पर हाँ easy in ease out, F nine press कर दोगे तो स्मूथली जाएगा आएगा, है ना।
अब इसमें अपने को कंटिन्यू लूप बनाना है तो क्या करना है, कॉपी पेस्ट, आपको कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करते जाओ। यहाँ से स्टार्टिंग की दो, ये तीसरी नहीं है तो वही वाली है जो फर्स्ट वाली, तो स्टार्टिंग की दो ली, कॉपी पेस्ट, आगे गए पेस्ट, और आगे गए पेस्ट पेस्ट पेस्ट। एक्सप्रेशन बताऊंगा ना उस टाइम पे बताऊंगा तो उसमें ये तुमको कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी, एक एक्सप्रेशन डालोगे काम हो जाए। तो वो एक्सप्रेशन पे जब अपन आएंगे तब उस देखेंगे ना। अब ये मैनुअली देख लेते हैं, अब देखो ये चलता रहेगा। हम्म, ऐसे कुछ और सैंपल लेते हैं अपन, जैसे अब मान लो ये ये यह है, पेन टूल लिया, नीचे का बेस सिक्योर कर लिया मैंने कि भैया ये तो हिलना ही नहीं है, ये देखो ठीक है। अब इसमें देखो कि अलग से ऑब्जेक्ट में क्या क्या दिख रहा है जिसको अलग से मूव कर सकते, पूंछ ये कर सकते, पूंछ ले लो, नहीं बन चालू वाला सीन अलग है, अपन पपेट टूल में नहीं आएगा वो, है ना। यहाँ पे ले लिया एक, एक अपन यहाँ लिया, चलो ये तीन चीज़ें ले ली अपन, है ना। थोड़ा आगे गए, यहाँ पे आके मैंने आगे कर दिया, पैर को यहाँ से सीधा कर दिया और पूंछ यू प्रेस किया, कीज आ गई, जो जो की लगाई थी मैंने ये तीनों आ गई, ये हो गया मूवमेंट। और लास्ट में इसी को कॉपी करके सेम पेस्ट सिलेक्ट करा, एफ नाइन, motion graphics, ये है motion graphics. इसमें फील आ गया कि हाँ टू डी एनिमेशन हो रहा है और अपने को टू डी एनिमेशन बनाना भी नहीं, टू डी एनिमेशन बनाना में बहुत टाइम जाता है पर फ्रेम पे। अब देखो यहाँ से यहाँ तक कितने, कितना सेकंड हुआ अपना इस जगह पे, अ, अ, एक सेकेंड, एक सेकेंड और अट्ठारह फ्रेम। इसको फ्रेम में अगर मैं करूँ तो यहाँ पे तिरयालीस, ठीक है। अब तिरयालीस फ्रेम तक बनाना पड़ता तुमको हर जगह पे जाके सिंगल सिंगल, एक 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 करके तुमको करनी पड़ेगी इसमें। तो ये मूवमेंट अब सेम यहाँ से कॉपी पेस्ट कर दो चीज़। अब जो भी इनविटेशन बनते हैं और एडवर्टाइजमेंट बनती है उन सब में यही चीज़ें यूज़ कर हम्म, हम्म, बढ़ा सकते हैं, बस ये है कि उससे थोड़ा एबनॉर्मल होगा चीज़। आप एक लिमिट तक कर सकते हो, तुमको लग रहा है कि इस एक लिमिट तक सही लग रहा है वहाँ तक कर दो, कोई दिक्कत नहीं। हाँ बड़ा करना है, बड़ा करते हुए दिखा दिया, हाँ वो सिर्फ स्ट्रेचिंग होगी ना, वो प्लांट एनिमेशन जैसा नहीं दिखेगा कि खिलता हुआ है। पर हाँ नॉर्मल अपन जैसे देखो ये मान लो मेरे पास में ये एक ऑब्जेक्ट जैसे ये और ये है, तो मैं यहाँ से सकता हूँ इसको थोड़ा ऐसा हो जाएगा। बट खींचने में जो रबर वाला होता है ना सेम वही वैसा ही होगा ये, उसकी प्रॉपर्टी है ना ये, जैसे अब ये डिज़ाइन दिख रही, अब जब खींचेगा ना तो पतली होती है, वही चीज़ यहाँ पर भी होगी। रबर जैसा करना हो तो वो चीज़ भी कर सकते। अब वो गाय वाले सीन में क्या था, उसमें अगर अपन ये करते हैं जैसे सींग के अंदर अगर करना है आपने, तो उसमें तुमको जो पपेट लगाने पड़ेंगे पहले तो ये ये चीज़ करनी ही पड़ेगी, है ना, ताकि हिले नहीं। हाँ नहीं, अब यहाँ पर भी जैसे इस चीज़ को हिलाना है ना तो डायरेक्ट यहाँ करोगे तो पूरा खिंचाएगा, उसके लिए तुमको यहाँ पर कम से कम यहाँ पर के मूवमेंट ना आए तो ये चीज़ करनी पड़ेगी। ये देखो अब वो चीज़ में भी फ़र्क तो पड़ेगा पर वो हल्का सा, जितने ज़्यादा तुमको और ज़्यादा करना तो यहाँ और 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 की लगा दो, यहाँ पे पूरा भर दो इसको अच्छे से की से, पूरा ऐसा राउंड राउंड शेप में पूरा कीज लगा दो। अब आएगा ही नहीं इसके ऊपर, अब ये नहीं आएगा इफेक्ट। ये एनिमेशन ज़्यादातर एनिमेशन में पपेट टूल ही यूज़ होता है क्योंकि ईजी पड़ता है। जैसे अभी जो लास्ट वाला अपन ने ये वाला था, है ना, सही खींच गया। अब इसी के अंदर मेरे को मूवमेंट भी देना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ कंपोजिशन बड़ा कर लेता हूँ, यू प्रेस एंड अपनी जो लास्ट की फ्रेम थी जहाँ पे अपने खींचा था इसी को मैं कर लेता हूँ। मैं इसको खींच के पपेट टूल लेना पड़ेगा, है यहाँ से उठा के मैंने इसको यहाँ डाला, ठीक है। फर्स्ट फ्रेम पे इसको उठा के मैंने, अब ये देखो अपना मूवमेंट आ गया, ठीक है। अब इसमें क्या लग रहा है कि वो नेचुरल लग नहीं रहा है, क्योंकि जब मुड़ता है, जब हिलता है तो कर्व बनता है, है ना। अब वो कर्व नहीं बन रहा है तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, जब ये सेंटर में आ रहा है इस जगह पर, यहाँ बीच में एक की लगा दो। अब जो बीच में की लगी है वो उसको बीच से हिलने नहीं दी, और अब वो भी नेचुरल लगनी है क्योंकि वो की पहले लगानी थी, अपन ने बाद में लगाई है, है ना। वो जो चीज़ अपन ने की थी ना, कर्व में क्या प्रॉब्लम आ रही थी, अपन ने यहाँ पर कर दिया था, यहाँ नहीं करना है, थोड़ा ऊपर, ठीक है। अब देखो, अब सेंटर में लगाएंगे ना, अब जो मूवमेंट आ रहा है इसका थोड़ा ये बढ़ा ले, देखा ये मैंने एक्सपेंड किया इसलिए, अगर कम रखूंगा तो वही अजीब सा ही दिख, ठीक है। यहाँ पे लगाया कि यू प्रेस किया, आगे गए, और यहाँ पे आके इसको वापस से मैंने इधर इसको नेचुरल करने के लिए सिलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस कर दिया। ये कर्व अभी भी इसमें नहीं आएगा, इसके लिए बेंड टूल अलग होता है, पर एक, एक चीज़ के अपन कैसे इस चीज़ को भी कर सकते हैं, हल्का फुल्का मूवमेंट करना हो तो, है ना। इसको नॉर्मल अगर ऐसा मूवमेंट करना तो वो तो अपन रोटेशन से भी कर सकते हैं, अगर स्ट्रेट चीज़ है। जैसे अपने पास ये दिए वाला था, ये है। अब इसके अंदर अपने को अगर मूवमेंट देना है तो इसको तो अपन रोटेशन से भी दे सकते हैं। वाई प्रेस करो, पिवट को ऊपर ले जाओ और यहाँ पे आर प्रेस करके यहाँ से इतना किया अपन ने, कितना किया, माइनस, माइनस नाइन कर लेते ना, माइनस नाइन ही लगाओ, थोड़ा आगे आओ, यहाँ पे प्लस नाइन कर, तो ये मूवमेंट बन गया अपना। रोटर खत्म वापस करना है, यहाँ से कॉपी करो, पेस्ट करो, प्रेस कर दो एफ नाइन, तो ये झूलता हुआ बन। अब ये जो आर्क बनेगा वो बेंड टूल होता है, वो अपन बाद में देखेंगे, एक अलग से टूल आता है, सो थोड़ा नेचुरल लगेगा, चलता रहेगा वो, हाँ? ये तुम दस घंटे तक चलाओगे, आगे बढ़ाते जाओगे, चलते रहेगा, ये की भी नहीं लगानी। तो ये एक्सप्रेशन होता है, अपन एक्सप्रेशन जब देखेंगे ना तब बताऊंगा मैं कैसे रहते हैं। इसमें बहुत एक्सप्रेशन आते हैं, टूल्स को ईजी कर। अब इसमें कोई की की जरूरत नहीं, तुम दस घंटे दस घंटे की क्या लगी इसमें, तीन की ये बस चलता रहेगा। पर भले तुम ये कंपोजिशन को एक घंटा कर दो, दो घंटे, दस घंटे, पर वो बंद होगा ही नहीं, ठीक है। तो आज ये पपेट टूल और ये तीनों टूल देख लो, और इनमें जो जो भी लग रहा है कि कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं वो भी चीज़ें ट्राई करके देखो। इसमें अलग अलग है ना, जैसे ये मैं इसमें अगर पपेट टूल यहाँ लगा रहा हूँ, नीचे का मुझे सेम चाहिए सारी चीज़, ये नहीं लेना चाहिए, पर अब यहाँ पर ये इन पे मैं अलग अलग लगा लूँ ताकि मैं अलग अलग मूवमेंट कर पाऊँ। इसके थोड़ा आगे गया, इस फूल को मैंने यहाँ कर दिया, उसके साथ ये भी हिल रहा है, थोड़ा इसको इधर कर लेते हैं, ये वाला अलग से है, पूरा अलग है देखो, तो वो उस पीछे वाले पे उस पर कोई काम ही नहीं करेगा क्योंकि मर्ज ही नहीं हो रहा उसके साथ में, ये दोनों एक साथ में। और ये मैं बताने के लिए इतना ज़्यादा ज़्यादा मूवमेंट कर रहा हूँ, एनिमेशन में इतना मूवमेंट नहीं होता है, वो तो हल्का सा होता है कि हाँ दिख जाए, कोई हवा चली तो हल्की सी चीज़ हिली, या जो भी हल बहुत माइनर सा मूवमेंट होता है, तेज हवा चली तो बात अलग है, पर जो चीज़ें अपन बनाते हैं ना उनमें बस ये कि स्टिल ना दिखे। motion graphics का मतलब ही यही है कि तुमने जो स्टिल ग्राफिक्स बनाया उसमें मोशन दे दिया, उसमें पर्टिकुलर ये नहीं होता कि तुमको कैसा दिखाना है। ग्राफिक्स, ये ग्राफिक्स है, इसमें मोशन दोगे motion graphics हो जाएगा। ग्राफिक्स मतलब ये फूल बनाया हुआ है जो, अब वो इलस्ट्रेटर में बनाओ, फोटोशॉप में बनाओ, बहुत सारे टूल्स होते हैं, कोरल में बनाओ, इन डिज़ाइन में बनाओ, सब अलग अलग। पर आजकल ग्राफिक्स बनाने का वो बचा ही नहीं है, नेट पे सब अवेलेबल है और फिर एआई आ गया तो उसके बाद से तो और चीज़ें ऐसी हो गई है कि अब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं बनाने की। अभी देखो चलता रहेगा। इसमें एक चीज़ और भी है, अपन ने जैसे ये बनाया ना, अपन ने एक मूवमेंट इधर दिया है, अपन चाहो तो इसके आगे मूवमेंट चेंज भी कर सकते सारे से। यहाँ पर ये दिया है, इस जगह पर मैं चाहूँ तो इसको ऐसा कर दूँ, थोड़ा ऐसा कर दूँ। ज़रूरी नहीं कि अपन सेम ही कॉपी पेस्ट करो, अगर करना हो तो हाँ अपने ऊपर है, जो भी एनिमेशन करना हो अपने हिसाब से कहीं भी कर। और फिर इसको कॉपी पेस्ट करोगे तो फिर हो जाएगा, फिर हो जाएगा। कहाँ पे वो तो पेंट ओपन है ना, उससे कुछ नहीं। इसमें कलर चेंज करने का ऑप्शन यहाँ नहीं आएगा। इसमें सिंग, सिंगल अगर कलर चेंज करना है तो तुमको फोटोशॉप में जाना पड़ेगा और यहाँ करना है तो फिर यहाँ मास्क बनाना पड़ेगा, सिंगल कर सकते हो एक साथ पूरे का भी, पर सबका ही चेंज होगा। इफेक्ट इफेक्ट डाल के पर्टिकुलर से फूल का करना है फोटोशॉप में ज़्यादा ईजी। आज ये देख लो सारा।